Hi guys, welcome to Exam Hunter. So today we are going to discuss 67th BPSC Prelims. इसमें हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों कि क्वेश्चन कितने आते हैं और क्वेश्चन का जो पूछने का तरीका है बीपीएससी का, कौन-कौन से सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चंस आते हैं लगभग, और हमें कौन-कौन से बुक को पढ़ने की जरूरत होगी। तो इसका हाई चांस है कि you will get success and qualify your PT, ठीक है ना। तो देखो, उससे पहले हम दो अनाउंसमेंट करना चाहते हैं। पहला अनाउंसमेंट है दोस्तों कि Telegram का एक लिंक देगा, दिया गया है इस डिस्क्रिप्शन में, चैनल के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, उसको आप ज्वाइन कर लो। वहां पर फ्री, बता रहा हूं मैं, फ्री सिक्सटी सेवेंथ पीटी का टेस्ट सीरीज चलेगा, टेस्ट सीरीज चलेगा। इसमें क्या है कि जितने भी एमसीक्यू होंगे, previous year question, previous year question जब बिहार में पूछे गए हैं उसको हम लोग कवर करेंगे इसमें टेस्ट के थ्रू। बाकी क्राउन हो गया, बिहार स्पेशल क्राउन हो गया, साथ ही साथ आप देखो कि इम्तियाज अहमद की बुक हो गई, उसका एमसीक्यू उसको भी कर लेंगे, करंट अफेयर्स का एमसीक्यू करेंगे। फोर्थ, जितने भी इंस्टीट्यूट है जिनके पीडीएफ या जिनके एमसीक्यू मार्केट में मिलते हैं उनको भी हम इसमें प्रैक्टिस करेंगे। तो ये टेस्ट फ्री है। आपको क्या करना है कि Telegram का जो लिंक होगा डिस्क्रिप्शन में उसको जाकर वहां पर ज्वाइन करना है। ये भी जस्ट स्टार्ट होने वाला है। तो this is first announcement. Second announcement है दोस्तों कि ऑलरेडी इसमें 30 प्लस के आसपास बच्चे जुड़ गए हैं। दिस इज ग्रुप थ्री, एक ग्रुप तीसरा है, इससे पहले दो ग्रुप ऑलरेडी है जिसमें डेढ़ सौ बच्चे जुड़ गए हैं। हम लोग क्या कर रहे हैं कि सिक्सटी सेवेंथ बीपीएससी का जो मेंस का सिलेबस है उसको कवर कर रहे हैं थ्रू टेस्ट, ठीक है। इसमें क्या होता है कि हर दो दिन पर टेस्ट होगा आपका, कॉपी इवेलुएट किया जाएगा, ठीक है, और साथ ही साथ आपको मॉडल आंसर प्रोवाइड किया जाएगा पीडीएफ फॉर्म में, ठीक है। तो आज 10 जुलाई तक लास्ट डेट था, लेकिन इसको एक्सटेंड करके 13 जुलाई कर दिया गया है और आज पहला टेस्ट है। तो अगर आप ज्वाइन नहीं किए हो तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, इसमें भी 100 प्लस टेस्ट होंगे। तो दो अनाउंसमेंट है, ठीक है। फर्स्ट कि Telegram पर फ्री सिक्सटी सेवन्थ पीटी टेस्ट होने वाला है, और सेकेंड कि ये सामने जो मेंस का चल रहा है उसको आप इनरोल कर सकते हो। इनरोल करने के लिए क्या है कि जो Telegram का चैनल है उसको तो ज्वाइन कर ही लो, डिस्क्रिप्शन में है। साथ ही साथ जो यहाँ पर नंबर दिया हुआ है इस पर आप व्हाट्सएप करके डिटेल ले सकते हैं। नंबर है छियानवे पच्चीस बासठ चौसठ अंठावन। ठीक है, तो आते हैं मेन मुद्दे पर। अगर BPSC का देखोगे दोस्तों कि हम कैसे EXAM को क्रैक करें, सबसे दिक्कत होता है कि पीटी क्वालिफाई करना। और देखोगे कि कट ऑफ भी गया था इस बार 108, ठीक है ना। तो और आ, हमारे पास जो सबसे बड़ी दिक्कत है, मेन हर्डल जो है वो क्या है कि हम कैसे अपने स्ट्रेटजी को बनाएं जिससे हमको पीटी क्लियर करें। तो देखो, अब पीटी क्लियर करने से पहले थोड़ा बहुत BPSC को समझो कि क्वेश्चन कहाँ से पूछता है, कितना पूछता है। टोटल क्वेश्चन होते हैं 150, ठीक है, 150 क्वेश्चन आएंगे, आपको दो घंटे का समय मिलेगा। अब इसमें 10 क्वेश्चन होते हैं मैथ्स के, ठीक है ना, दो दस क्वेश्चन किसके होते हैं, मैथ्स के। तो टोटल हमें 10 हटा दो, 140 क्वेश्चन होते हैं जीएस के। अब देखोगे दोस्तों तो जो 140 क्वेश्चन जीएस के होते हैं उसमें हिस्ट्री, साइंस और करंट अफेयर्स, ये तीन को ध्यान से सुनना, ये मेन वेटेज होता है, ये मेन वेटेज होता है। मान के चलो कि 140 में से इसका वेटेज होता है 80 प्लस माइनस फाइव कर सकते हो, मतलब 75 से 85 के बीच में इसका क्वेश्चन पूछा जाता है इस तीनों सेक्शन से, history, science and current affairs. अब देखो, अब करंट अफेयर्स में भी बात करेंगे, इसमें बिहार का करंट अफेयर्स भी इंक्लूड होता है। अब हम क्या पढ़े, कहां से पढ़े, वो बाद की बात है। अब देखो, अब पॉलिटी हो गया, मैथ की बात कर ही चुके हैं, ज्योग्राफी हो गया, इससे 10-15 क्वेश्चंस होते हैं दोनों से, और इसमें खासकर बिहार का ज्योग्राफी पूछ देता है, तो हम लोग एमसीक्यू के थ्रू कर लेंगे, ठीक है। अब एक है जो बिहार स्पेशल क्वेश्चन पूछा जाता है, इसको भी आप करंट अफेयर्स में इंक्लूड हो जाएगा। जो एक करंट अफेयर्स वाला जो पार्ट है ना 25 से 30, वो इस, इस जो नीचे वाला पोर्शन है बिहार स्पेशल, इसको भी आप करंट अफेयर्स में इंक्लूड कर सकते हैं। तो मान के चलो कि 30-35 क्वेश्चन आपके करंट अफेयर्स से आ जाएंगे। तो बिहार स्पेशल से बिहार सेंसस से क्वेश्चन बहुत ही आते हैं, हर साल आते हैं, 2-3 क्वेश्चन होंगे, जैसे लिटरेसी रेट कितना है, लिंग अनुपात कितना है, सेक्स रेशियो कितना है, कौन सा डिस्ट्रिक्ट में ज़्यादा लिटरेसी है, महिलाओं का लिटरेसी किसमें ज़्यादा है किसमें कम है, इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चंस आते हैं बिहार बजट से, Bihar budget and Bihar economic survey, ठीक है ना। अब इसमें क्या होता है कि जितने भी फैक्ट्स होते हैं, फैक्ट्स होते हैं वो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अब इसमें हम लोगों को क्या करना होता है कि हमें वो फैक्ट को रटने होते हैं, तो आपको करना पड़ेगा किसी भी हालत में। तो ये ओवरऑल क्या हुआ कि एक, एक जो 150 क्वेश्चन है उसका एक एनालाइज किया गया है कि कितने क्वेश्चंस होते हैं, समझ रहे हो। तो अगर आप हिस्ट्री, साइंस और करंट अफेयर्स को कमांड कर लोगे तो हाई चांस है कि आप 80 टू 85 के आसपास आप अच्छे स्कोर कर सकते हो, ठीक है।
अब साथ में 10 क्वेश्चन मैथ का पूछ देगा तो मान के चलो कि 95 के आसपास हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद पॉलिटी, ज्योग्राफी, ये सबसे इकोनॉमिक्स, पॉलिटी, ज्योग्राफी से क्वेश्चंस आते हैं। अब पॉलिटी से इजी क्वेश्चंस आते हैं, ज्योग्राफी से भी थोड़ा बहुत टफ आते हैं, तो वो हो जाएगा। अब देखो इस सबको हम करें कहाँ से, सबसे मेन है कि क्या चीज पढ़े क्या चीज नहीं पढ़े। तो देखो अब आपको क्या करना है कि अगर हम हिस्ट्री की बात करें, देखो अब आप इस सोर्स पर मत रहें कि हम एक बुक पढ़ लेंगे, दो बुक पढ़ लेंगे तो हम पीटी निकल जाएगा, ठीक है ना। पीटी निकालना बहुत ही रिस्की काम है, आपको कोई भी कसर नहीं छोड़ना है। इतने में एमसीक्यू प्रैक्टिस करो कि पीटी निकल जाए, क्योंकि पीटी निकलेगा तभी तो मेंस लिखोगे। तो अगर हिस्ट्री को देखो तो हिस्ट्री को दो सेक्शन में बांटा गया है, ठीक है। एक इंडियन हिस्ट्री जिससे क्वेश्चन आते हैं, जिसमें आपका तीनों सेक्शन आ जाएगा, एंशिएंट, मेडाइवल और मॉडर्न। एक होता है बिहार का इतिहास, बिहार हिस्ट्री, इससे क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो ये तो आपका एक बुक से कंप्लीट होगा, उससे ज्यादा कुछ लेने की जरूरत नहीं है। लूसेंट, लूसेंट जो आती है पीली वाली या ब्लू वाली, उससे आप इसको कंप्लीट कर ले इंडियन हिस्ट्री। उसके अलावा कहीं से पढ़ने की जरूरत नहीं है। बार बार इसको पढ़े, बार बार पढ़े, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार पढ़ जाए। बिहार इतिहास है तो बिहार इतिहास में क्या है कि आपको इम्तियाज अहमद की बुक आती है, इम्तियाज अहमद की बुक आती है, वहां से आप हेल्प ले सकते हैं। या एक और बुक आती है बिहार समग्रा, वहां से हेल्प ले सकते हैं। और एक बुक आती है क्राउन का, वहां से हेल्प ले सकते हैं। तो तीन बुक है। अब देखो अब क्या है कि जो इम्तियाज अहमद की बुक है वो इंग्लिश मीडियम वालों के लिए नहीं है, हिंदी मीडियम वालों के लिए है, लेकिन हिस्ट्री है, आप हिंदी मीडियम इंग्लिश मीडियम दोनों समझ सकते हैं। और इम्तियाज अहमद की दो बुक आती है, एक एमसीक्यू फॉर्म में आती है, एक नॉर्मल आती है, ठीक है। तो एमसीक्यू का टेंशन नहीं लेना, उसको हम करवा देंगे Telegram पर, ठीक है। तो इससे आपका हिस्ट्री पोर्शन खत्म हो जाएगा। तो आपको क्या करना है हिस्ट्री के लिए, लूसेंट लेना है। लूसेंट से आपका इंडियन हिस्ट्री का कवर हो जाएगा। और बिहार हिस्ट्री का जो है वो इम्तियाज अहमद ले सकते हो, या बिहार स्पेशल बिहार समग्रा जो होता है वो ले सकते हो। बिहार समग्रा में ध्यान देना, गलती बहुत है, ठीक है, या क्राउन ले सकते हो, ठीक है। ये दोनों ले लो, आपका बिहार खत्म हो जाएगा। तो हिस्ट्री का आई थिंक आप लोगों को क्लियर हो गया कि यहाँ यहाँ से सोर्स पढ़ना है। और लास्ट में हम लोग ये कंपाइल करके पढ़ेंगे कि कितने बुक्स चाहिए हमें। अब देखो, अब साइंस देखो, साइंस के लिए कुछ नहीं करना है आपको। साइंस के लिए बस एक चीज लेना है, लूसेंट, जो हम हिस्ट्री के लिए भी बताए थे। लूसेंट के जो पीछे वाला जो पीछे वाला जो चैप्टर्स दिए हुए हैं, पीछे वाले पेज जो है, उसको साइंस का पेज दिया हुआ है, उसको आप अच्छे तरह से कर ले, ठीक है। तो इससे आपका साइंस का हो जाएगा और इधर उधर से कुछ से जगह से पढ़ने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट है करंट अफेयर्स।
देखो, अब करंट अफेयर्स के लिए बहुत ही पागल हुए रहते हैं बंदे। आप अभी से ही करंट अफेयर्स पढ़, पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं, वो सही बात है, अभी से आप करंट अफेयर्स पढ़ रहे हो तो अच्छी बात है, लेकिन अभी आपके पास समय है, अभी आपके पास समय है, अभी आपको क्या करना है, मेंस पर फोकस करना है, मेंस पर फोकस कीजिए। करंट अफेयर्स के लिए क्या होता है कि जब भी एग्जाम होगा उसके दो महीना पहले एक साल का वन ईयर का करंट अफेयर्स आ जाता है, तो उसको आप पढ़ सकते हैं। और बहुत सारे करंट अफेयर्स मिलेंगे मार्केट में, बहुत सारे, किसी को आप फॉलो कर सकते हैं, जैसे एडुटीरिया हो गया, इसका मिलेगा आपको, स्पीडी हो गया, स्पीडी से क्वेश्चंस बहुत फंसते हैं, ध्यान रखिएगा, स्पीडी से क्वेश्चंस बहुत फंसते हैं जो नॉर्मल करंट अफेयर्स होते हैं बिहार वाले को छोड़ के। या एक घटना चक्र की दृष्टि आती है, इसको ले सकते हैं, इसको आप लेके इससे पढ़ सकते हैं। ये भी सत्तर अस्सी पेज की आती है, जिससे क्या है कि आपको पूरा बिहार का क्वेश्चंस और करंट अफेयर्स जो भी चल रहा है फंस जाएगा, हंड्रेड परसेंट चांस है। मतलब मान के चलो कि इसको आप कर लोगे तो करने की और कोई करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो ये आपका करंट अफेयर्स का सेक्शन इससे निकल जाएगा। नेक्स्ट है मैथ्स। मैथ्स तो दस क्वेश्चन होते हैं, हर साल पूछे जाते हैं। अब देखो पॉलिटी और ज्योग्राफी, पहले पॉलिटी की बात करते हैं। पॉलिटी बहुत ही आसान है, दस से पंद्रह क्वेश्चंस होते हैं। अब दस से पंद्रह क्वेश्चंस के लिए हम क्या करें, लक्ष्मीकांत पढ़े या नहीं? देखो अब क्या है, अगर कोई लड़का लक्ष्मीकांत पढ़ा है तो उसके लिए आसान हो जाएगा क्योंकि वो रिवीजन कर लेगा, तो आप वो रखिए। अगर आप लक्ष्मीकांत नहीं पढ़े हैं तो इतना मोटा बुक पढ़ने के चक्कर में रहना नहीं है, आपको लूसेंट से ही काम चला लेना है। लूसेंट से जो पॉलिटी का जो सेक्शन है उससे उसको आप देख जाइए और साथ ही साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक लगाइए जो हम अभी बताने वाले हैं, तो इससे पॉलिटी निकल जाएगा। अब जो ज्योग्राफी देखो, ज्योग्राफी थोड़ा टेढ़ा मेरा क्वेश्चन पूछता है। ज्योग्राफी का अगर क्वेश्चन देखोगे तो ये भी 10 से 15 के आसपास क्वेश्चंस होते हैं, टेढ़ा मेरा क्वेश्चन होता है। इसमें आपको मान के चलो कि जो टफेस्ट पार्ट मुझे लगता है वो बिहार ज्योग्राफी से पूछ देता है, बिहार ज्योग्राफी से क्वेश्चन पूछ देता है। अब बिहार जो, और एक होता है कि इंडियन ज्योग्राफी और वर्ल्ड ज्योग्राफी, जैसे आपसे पूछ सकता है कि ग्रासलैंड जो है सबाना, ये सब जो कहाँ कहाँ है पूछ सकता है, माउंटेन के बारे में पूछ सकता है कि हाईएस्ट माउंटेन क्या है, कुछ भी पूछ सकता है, इन लोगों का कोई भरोसा नहीं है। तो बिहार ज्योग्राफी के लिए आप जो क्राउन की बुक लिए हो उससे आप हेल्प ले सकते हो, उसमें आपको कवर हो जाएगा। लेकिन ज़्यादा डिटेल में जाना नहीं है क्योंकि 10-15 ही क्वेश्चन पूछेंगे। और इंडियन हिस्ट्री के लिए अब इतना बड़ा हिस्ट्री, अब वर्ल्ड हिस्ट्री इंडियन हिस्ट्री थोड़ी पढ़ोगे, तो इसके लिए क्या है आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगा सकते हो और लूसेंट से काम चला सकते हो, ठीक है। अब देखो अब बिहार स्पेशल, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। बिहार स्पेशल से आपको बिहार करंट अफेयर्स आ सकता है, जो बिहार में एक साल का करंट अफेयर्स आएगा वो आ सकता है।
सेकेंड क्या है कि बिहार सेंसस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको भाई आप कर लो अच्छे तरीके से, इस पर हम स्पेशल टेस्ट लेंगे, आप Telegram जरूर ज्वाइन करना, स्पेशल टेस्ट होगा। उसके बाद जो बजट आया है और इकोनॉमिक सर्वे आया है उसका फैक्चुअल पूछता है कि कितने हजार करोड़ रुपए एजुकेशन में दिए गए हैं, पिछले साल इतना था तो इस साल इतना करोड़ है तो कितने परसेंट का इफाजा हुआ है, कितने परसेंट का बढ़ाया गया है, ये सब सारे आपको करंट अफेयर्स में मिल जाएंगे, ठीक है। तो मतलब क्या है कि जो बिहार स्पेशल है और करंट अफेयर्स है, इसके लिए आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। इसके लिए आप एक ही बुक आएगा मार्केट में, उसको आप पढ़े, उससे करंट अफेयर्स और ये सब क्लियर हो जाएगा। वो एग्जाम के दो महीने पहले आते हैं, दो या डेढ़ महीने पहले आते हैं करंट अफेयर्स की बुक। अभी नाम बताया मैं, किसको ले सकते हो, स्पीडी ले सकते हो, ठीक है ना, साथ ही में आप ये ले सकते हो, दृष्टि ले सकते हो जो आता है घटना चक्र का, या अपने फेवरेट जो भी आप पढ़ते हैं इरोटीरिया, ये सब ले सकते हो, ठीक है ना। इससे क्या हो जाएगा कि एक साल का करंट अफेयर्स भी क्लियर हो जाएगा और साथ ही साथ आपका बिहार बजट भी क्लियर हो जाएगा, बिहार इकोनॉमिक सर्वे भी क्लियर हो जाएगा, बिहार सेंसस भी क्लियर हो जाएगा। और मैं एक सजेशन देता हूं, इंग्लिश मीडियम में क्या है ना कि सबकी थोड़ी कंटेंट की दिक्कत है, तो एक बुक आती है केबीसी नैनो का करंट अफेयर्स की, उसको मत लेना भाई, वो कॉपी पेस्ट मारता है, उसका कोई फायदा नहीं है, बहुत ही घटिया है। उसके जगह इंग्लिश मीडियम वाले हिंदी मीडियम से ही काम चलाना पड़ेगा, लेके रटना पड़ेगा, या कोई आएगा तो हम उसको इन्फॉर्म कर देंगे, ठीक है। तो इसके, इससे आपका करंट अफेयर्स का सेक्शन निकल जाएगा बढ़िया से। अब देखो, अब बुक क्या क्या होना चाहिए। तो पहला बुक होना चाहिए आपका previous year question, previous year question, इसको ले लो। अब हिंदी मीडियम के लिए बेस्ट की प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक क्या है, घटना चक्र। घटना चक्र मतलब क्या है कि जो घटना चक्र का स्पेशल एडिशन आता है बिहार का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक का, वो आप ले सकते हो, उससे आप previous year question bank solve कर लो जितने आज तक बिहार में पूछे गए हैं। और हाई चांस है कि आपको 30 से 40% क्वेश्चन रिपीटेड मिलता है, जो रिपीट किए हो किए जाते हैं एग्जाम में। तो अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लोगे तो आपका जो ये वाला सेक्शन है ना, ज्योग्राफी वाला या पॉलिटी वाला सेक्शन है ना, ये आप आसानी से इसमें कर सकते हो। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लेना मस्ट है। पहला, पहला बुक क्या है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक ले लो। घटना चक्र ले सकते हो हिंदी वाला, इंग्लिश वाले आप किसी का ले सकते हो, देख लेना मार्केट में किरण पब्लिकेशन की भी बुक आती है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक का, वो आप ले सकते हो, ठीक है। तो पहला बुक क्या है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक, वो लेना मस्ट है आपको।
सेकेंड बुक आपको क्या चाहिए? लूसेंट। लूसेंट से आपका हिस्ट्री कवर हो जाएगा, आपका साइंस कवर हो जाएगा, आपका पॉलिटी कवर हो जाएगा, ठीक है, इतने सारे कवर होंगे और ज्योग्राफी भी आपका कवर हो सकता है, ठीक है। तो सेकेंड बुक हो गया लूसेंट। लूसेंट तो लेना ही रामबाण है। अब देखो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक है ना, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक है, इसमें आपको बिहार स्पेशल भी कवर हो जाएगा। जो बिहार स्पेशल पूछता है इतिहास, बिहार हिस्ट्री के बारे में पूछ देता है, बिहार का जो इतिहास है उसके बारे में पूछता है, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक से उसका प्रैक्टिस कर सकते हैं जो हम लोग करवाएँगे। इसमें क्या है कि जो भी बिहार स्पेशल क्वेश्चन सब आए हुए हैं वो पूछा जा सकता है। अब देखो थर्ड क्या है, करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स है, ठीक है। तो इसका आप बताया, नाम बताया आपको, आपको एक दो महीने पहले मार्केट में आएगा, उसको आप उठा लीजिए, ठीक है। आपको और एक एक फैक्ट को याद करना पड़ेगा, एक एक फैक्ट को, फैक्ट को याद करना पड़ेगा। इस करंट अफेयर्स में आपका ये लास्ट वाला सेक्शन भी आ जाएगा, ये वाला सेक्शन भी आ जाएगा, ठीक है। तो तीन बुक से क्या हुआ, हमारा history, science, current affairs, polity, geography और ये वाला सेक्शन हो गया। अब मैथ्स है वो दस क्वेश्चन है, वो प्रैक्टिस कर लीजिए। अब चौथा कौन सा बुक ले, अब देखो क्या है, ये मैंडेटरी नहीं है, लेकिन मैं सजेशन करता हूं कि रिस्क लेने से फायदा नहीं है, ठीक है ना। जितना मेहनत करो उतना कर सकते हो। बिहार स्पेशल जो आता है बुक वो आप ले लो, जैसे इम्तियाज अहमद का एमसीक्यू आता है, उसका हम कराएंगे, चैनल ज्वाइन कर लेना, Telegram को वहां पर कराएंगे, उसका एमसीक्यू प्रैक्टिस करो। और साथ ही साथ बिहार क्राउन जो भी लियो मेंस के लिए तो चाहिए ही चाहिए, उसका एमसीक्यू प्रैक्टिस करो। तो जितना एमसीक्यू प्रैक्टिस करना है कर सकते कर लो आप, ठीक है। तो मतलब क्या है कि आपको ये तीनों बुक पढ़ना पड़ेगा। एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक ले लो, लूसेंट ले लो, करंट अफेयर्स का ले सकते हो और बिहार स्पेशल एमसीक्यू प्रैक्टिस कर सकते हो। अब यहाँ पर सवाल है कि आप कितना एमसीक्यू प्रैक्टिस करते हो, ठीक है ना। तो आप जितना चाहे उतना कर सकते हो, हर Test series लगाओ, हर Test series लगाओ। तो यही प्लान लेके हम लोग आ रहे हैं। डिस्क्रिप्शन में Telegram का लिंक ज्वाइन कीजिए, वहां पर जितने भी इंस्टीट्यूट हैं अच्छे अच्छे उनके Test series करवाया जाएगा आपसे। सेकेंड एमसीक्यू जो है बिहार स्पेशल उससे करवाया जाएगा। थर्ड जो अच्छे अच्छे बुक्स हैं, इम्तियाज अहमद है, क्राउन है, एक किरण पब्लिकेशन की बुक आती है, उसका एमसीक्यू करवाया जाएगा। मतलब मान के चलो कि आपको इतना एमसीक्यू करवा दिया जाएगा कि आप एक्सपर्ट बन जाएंगे एमसीक्यू में। तो ये एक ओवरऑल प्लान था कि क्या पढ़ना है, क्वेश्चन कहाँ से आते हैं और कौन कौन से बुक हमें लेनी चाहिए। अगर कोई भी दिक्कत हो तो आप क्या कर सकते हैं, करंट, कमेंट बॉक्स में कमेंट डालिए, आपका जवाब दिया जाएगा। इस चैनल को देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।